नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To The Point चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में super tet एग्जाम के लिए direct और indirect narration को समझेंगे। देखिए दोस्तों, super tet एग्जाम में direct और indirect narration से संबंधित प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है, एक से लेकर दो प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, लास्ट तक देखिए और अच्छे से समझिए। पूरा वीडियो लास्ट तक देख लेंगे तो निश्चित रूप से आप direct और indirect narration को आसानी से सॉल्व करना सीख जाएंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम direct और indirect narration को समझेंगे। देखिए दोस्तों, direct narration क्या होता है। जब हम वक्ता के कथन को ज्यों का त्यों प्रकट करते हैं, एक्चुअल वर्ड्स में प्रकट करते हैं, तो उसे direct narration कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है, my mother said it is time to go away. मेरी माँ ने कहा यह जाने का समय है। यह दोस्तों direct narration है। direct narration को आप कैसे पहचानेंगे? देखिए इसमें इन्वर्टेड कामास का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो इन्वर्टेड कामास से भी आप पहचान सकते हैं कि यह direct narration है। और indirect narration क्या होता है? देखिए दोस्तों, जब हम वक्ता के कथन को अपने शब्दों में प्रकट करते हैं तो उसे indirect narration कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है, my mother said that it was time to go away. मेरी माँ ने कहा कि अब जाने का समय हो गया है। तो यह क्या है? Indirect narration है। ऊपर वाला क्या लिखा है? Direct narration, और नीचे वाला है उसका indirect narration. मतलब सारांश या भावार्थ दोनों का सेम ही है, बस एक को एक्चुअल वर्ड में लिखा गया है और दूसरे को अपने शब्दों में बनाकर लिखा गया है, ठीक है। तो यही direct और indirect narration है। एग्जाम में दोस्तों आपको direct narration दिया जाता है और आपको indirect बनाने के लिए बोला जाता है, और कभी-कभी indirect narration में दिया रहता है और आपको direct narration में बनाना होता है, ठीक है। तो चलिए आगे हम समझते हैं कैसे direct को indirect में बनाया जाता है। कुछ नियम हैं, रूल्स हैं, उनको समझेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम direct narration को देख लेते हैं। इसके दो पार्ट होते हैं। एक होता है यहाँ पर देखिए माई मदर सेड एक पार्ट है, दूसरा है it is time to go away, ये दूसरा पार्ट है। इसका नाम होता है माई मदर सेड। ये जो पहला पार्ट है इसको दोस्तों हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। दूसरा पार्ट होता है it is time to go away, जो इन्वर्टेड कामास के अंदर लिखा रहता है उसको हम रिपोर्टेड पार्ट या फिर रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं, ठीक है। दोनों ध्यान रखिएगा। पहला जो होता है वह रिपोर्टिंग वर्ब होता है, दूसरा जो इन्वर्टेड कामा के अंदर रहता है उसको हम रिपोर्टेड पार्ट या रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, direct से indirect में बदलने के सामान्य नियम पहले देखते हैं। देखिए दोस्तों, रिपोर्टिंग वर्ब के बाद कामा का प्रयोग नहीं करते हैं। Direct से आप जब indirect बनाते हैं तो कामा को हटा देते हैं, इन्वर्टेड कामा को भी हटा देते हैं। उसके बाद रिपोर्टिंग वर्ब के बाद दोस्तों आवश्यकता अनुसार किसी उचित कंजक्शन जैसे कि that, if या वेदर का प्रयोग करते हैं, जैसे कि यहाँ पर किया गया है indirect में। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे इन्वर्टेड कामा के स्थान पर क्या किया गया, यहाँ पर दैट का प्रयोग किया गया। ठीक है, तो indirect बनाते समय इसका प्रयोग करते हैं। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कुछ साधारण वाक्य लेते हैं, उनको हम direct से indirect Narration में बनाएंगे। Direct से indirect बनाने का पहला नियम है दोस्तों, यदि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट अथवा फ्यूचर टेंस में हो तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब के टेंस में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं करते हैं। जैसे कि यहाँ एग्जाम्पल लिखा गया है, Ajay says Sudha has gone to Kanpur. यहाँ पर दोस्तों आपको देखना है जो रिपोर्टिंग वर्ब है अजय सेज, इसमें कौन सा टेंस है, प्रेजेंट टेंस है या फ्यूचर है या पास्ट है। तो आप देखेंगे से लिखा है, उसके बाद यस है, मतलब सेज लिखा है, और सेज क्या है, ये प्रेजेंट टेंस को दर्शा रहा है। अब ये प्रेजेंट टेंस है तो आगे वाला जो रिपोर्टेड स्पीच है इसमें कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, सेम वैसे ही लिख देंगे, केवल इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा अजय सेज, अजय सेज वैसे ही लिखेंगे, इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे। आगे हो जाएगा Sudha has gone to Kanpur, same वही रिपोर्टेड स्पीच को लिख देंगे। ठीक है, तो ये आपका indirect speech बन गया, indirect narration बन गया। ठीक है, चलिए एक एग्जांपल और लेते हैं। यहां पर देखिए Deepak will say Abhinav is very intelligent. यहां पर आपको देखना है दीपक will say, इसमें कौन सा टेंस है, प्रेजेंट टेंस है, फ्यूचर टेंस है या पास्ट टेंस है। तो देखेंगे विल का प्रयोग किया गया है, विल का प्रयोग है इसलिए यह फ्यूचर टेंस है, और फ्यूचर टेंस है तो आगे वाला जो पार्ट है अभिनव इज वेरी इंटेलिजेंट, इसको सेम ऐसे ही लिख देंगे और यहाँ इन्वर्टेड कामा के स्थान पर केवल दैट का प्रयोग करेंगे। तो indirect इसका क्या हो जाएगा, Deepak will say that Abhinav is very intelligent. Same वही वाक्य लिखा गया है, केवल इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग किया गया है। ये आपका indirect narration बन गया। ठीक है, तो ऐसे ही बनता है, ये पहला नियम था। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। अगला नियम है दोस्तों, से, सेज या सेड को indirect speech में टेल, टेल्स या टोल्ड में उस समय बदलते हैं जब इसके बाद ऑब्जेक्ट हो। जैसे कि एग्जाम्पल लिखा है, she has said to me Asha will join the camp. यहां पर आप देखेंगे सेड के बाद ऑब्जेक्ट मी लगा हुआ है और यहां पर बताया गया है कि सेड के बाद ऑब्जेक्ट लगा रहेगा तो सेड को हम टोल्ड में बदल देंगे। तो इसका indirect क्या हो जाएगा, इसका indirect हो जाएगा दोस्तों, यहां पर देखिए शी हैज टोल्ड मी हो जाएगा। सेड के स्थान पर क्या हो जाएगा, टोल्ड हो जाएगा। शी हैज टोल्ड मी, आगे दैट लग जाएगा, इन्वर्टेड कामा को हटा दिया जाएगा और आगे हो जाएगा आशा वुड हो जाएगा। देखिए विल का यहाँ पर परिवर्तन वुड में हो जाएगा, वुड ज्वाइन द कैंप। आगे दोस्तों अभी हम आपको बताएंगे टेंस में परिवर्तन कैसे होता है, उसको हम समझाएंगे भी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में मतलब भूतकाल में हो तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में परिवर्तन होता है। जैसे कि एक एग्जाम्पल नीचे लिखा गया है, Neelam said Arpita tells a lie, मतलब नीलम सेड क्या है, यह रिपोर्टिंग वर्ब है और यह पास्ट टेंस में है। सेड लिखा है, यह पास्ट टेंस में है, तो पास्ट टेंस में है अगर रिपोर्टिंग वर्ब तो आगे वाला जो पार्ट है रिपोर्टेड स्पीच, इसमें परिवर्तन होगा। कैसे परिवर्तन होगा, यहाँ पर टेंस के अनुसार होगा। जैसे कि टेल्स यहाँ पर लिखा है, टेल्स क्या है, यह सिंपल प्रेजेंट टेंस में है। टेल्स क्या है, सिंपल प्रेजेंट टेंस में है और इसका बदलाव किसमें हो जाएगा, सिंपल पास्ट टेंस में हो जाएगा। और टेल्स का सिंपल पास्ट टेंस क्या होता है, टोल्ड होता है। तो इसको हम परिवर्तित करेंगे किसमें, टोल्ड में, टेल्स को। तो इसका indirect Narration बन जाएगा Neelam said that, inverted comma के स्थान पर क्या करेंगे, दैट का प्रयोग करेंगे। Neelam said that Arpita told a lie, यहाँ टेल्स के स्थान पर टोल्ड का प्रयोग कर दिया गया। अब समझ में आया, मतलब कि जो पहला पार्ट है नीलम सेड यह पास्ट में रहेगा तो आगे वाला जो पार्ट रहेगा उसके टेंस में परिवर्तन होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है दोस्तों, प्रेजेंट कंटिन्यूअस बदलकर पास्ट कंटिन्यूअस हो जाता है। कब? जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो और आगे वाला जो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस है वह प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हो तो उसे हम पास्ट कंटिन्यूअस में बदल देते हैं। जैसे कि एग्जांपल देखिए, Mohan said to me. Mohan said to me क्या है, यह पास्ट टेंस में है और आगे वाला जो पार्ट है इज राइटिंग, यह प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है। इसको हम बदलकर पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे सेड के बाद मी का प्रयोग किया गया है तो लिखेंगे मोहन टोल्ड मी। बताया गया था कि सेड के बाद कोई ऑब्जेक्ट होगा तो सेड को टोल्ड में बदल दिया जाता है। तो यहाँ पर हो जाएगा मोहन टोल्ड मी, आगे दैट लग जाएगा इन्वर्टेड कामा हटाकर, फिर आगे लिखा जाएगा Sandeep is writing. Is writing ये क्या है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है। इसको हम पास्ट कंटिन्यूअस में बदलेंगे क्योंकि यह नियम होता है, प्रेजेंट में रहेगा तो पास्ट में बदल दिया जाएगा। ठीक है, तो पास्ट इसका क्या हो जाएगा, इज का यहाँ पर वाज प्रयोग कर देंगे और राइटिंग ऐसे ही रहेगा, ए लेटर ऐसे ही रहेगा। हो जाएगा Mohan told me that Sandeep was writing a letter. अब ये पास्ट कंटिन्यूअस में बदल गया, यह आपका indirect Narration बन गया। चलिए अगला टेंस देखते हैं। यहाँ पर टेंस के अनुसार सॉल्व कर रहे हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस बदलकर पास्ट परफेक्ट टेंस हो जाता है। एग्जाम्पल है Sunil said Seema has completed her work. यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों रिपोर्टेड स्पीच जो लिखा गया है यहाँ पर हैज कंप्लीटेड, हैज कंप्लीटेड का मतलब ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। इसको हम किस में बदलेंगे, पास्ट परफेक्ट टेंस में बदलेंगे क्योंकि यह नियम होता है। ठीक है, जब आपका रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो तो उसके बाद जो रिपोर्टेड स्पीच होता है उसको हम टेंस के अनुसार बदल देते हैं। जैसे यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है तो इसको पास्ट परफेक्ट टेंस में बदल देंगे। इसका indirect Narration हो जाएगा सुनील सेड दैट, यहाँ इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे, आगे हो जाएगा सीमा हैड कंप्लीटेड हर वर्क। यहाँ पर जो हैज था इसके स्थान पर यहाँ पर हैड हो जाएगा क्योंकि पास्ट परफेक्ट बन जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो है indirect narration बन गया। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस बदलकर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो जाता है। जैसे एग्जांपल है Anand said it has been raining since Monday. ये आपका direct narration है। अब इसको आपको indirect narration में बनाना है। तो पहले क्या लिखेंगे, आनंद सेड है तो आनंद सेड लिखेंगे, इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे, इट लिखेंगे, आगे है। यहाँ पर देखिए हैज बीन रेनिंग है, मतलब ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है, इसको हम बदलेंगे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, तो इसका पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो जाएगा हैड बीन रेनिंग। क्या हो जाएगा, had been raining since Monday. ये आपका indirect narration हो गया। चलिए अगला टेंस देखेंगे। सभी टेंस को, सभी नियम को आपको ध्यान से देखते हुए चलना है। पास्ट इंडिफिनिट टेंस बदलकर पास्ट परफेक्ट टेंस में हो जाता है। यहाँ पर देखिए एग्जांपल है Sunil said the cow dead in the night. यहाँ पर सेंटेंस जो लिखा गया है direct narration, इसमें आप देखेंगे डेड लिखा गया है। डेड का मतलब यह जो है पास्ट इंडिफिनिट टेंस में है, इसको हमको बनाना है पास्ट परफेक्ट टेंस में। तो लिखेंगे सुनील सेड, इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे, द काउ लिखेंगे, डेड से पहले यहां पर क्या लिखेंगे, हैड करेंगे, क्योंकि पास्ट परफेक्ट टेंस में जो सहायक क्रिया होती है वह हैड होती है। ठीक है, तो हैड लिखेंगे, आगे डेड इन द नाइट. ठीक है, तो Sunil said that the cow had dead in the night, ये indirect narration आपका बन गया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को बदलकर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिख देते हैं। ठीक है, या हो जाता है। तो यहां पर आप देखेंगे he said the students were learning their lessons. यहां पर आप देखेंगे वेयर लर्निंग का प्रयोग किया गया है। वेयर लर्निंग का मतलब ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है, इसको बदलना है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में। तो यहां पर क्या हो जाएगा, ही सेड दैट, यहां पर हो जाएगा आपका he said that the students were learning. Were के स्थान पर यहां पर हैड बीन का प्रयोग होगा। ठीक है, क्योंकि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में बनाना है, तो सहायक क्रिया क्या हो जाएगी, हैड बीन हो जाएगी। हैड बीन आगे लर्निंग दियर लेसन्स, ये आपका indirect narration बन गया। तो एक एक नियम को आपको ध्यान से समझते हुए चलना है और नोट करते हुए चलना है। आगे बढ़ते हैं, पास्ट परफेक्ट टेंस तथा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अभी तक आपने जितना टेंस देखा बस उतना ही टेंस में परिवर्तन होता है। इसके बाद जो यहाँ पर है पास्ट परफेक्ट टेंस या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होता है। देखिए दोस्तों, they said Reena had won the match, यहाँ पर देखिए हैड लिखा गया है, यह क्या है, पास्ट परफेक्ट टेंस में है। ठीक है, हैड है, पास्ट परफेक्ट है, तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, हो जाएगा they said that Reena had won the match, केवल दैट का प्रयोग करेंगे इन्वर्टेड कामा के स्थान पर। समझ में आ गया। अगला पॉइंट है She said Usha had been reading for four hours. यहाँ पर लिखा है हैड बीन। हैड बीन दोस्तों इसका मतलब ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो इसका indirect narration बन जाएगा शी सेड इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट, आगे हो जाएगा Usha had been reading for four hours. यह आपका indirect narration बन गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट अब हम देखेंगे। यहां पर है दोस्तों, यदि रिपोर्टिंग वर्ब भूतकाल मतलब पास्ट टेंस में हो तो रिपोर्टेड स्पीच में आने वाले विल को वुड में एवं शैल को शुड में बदल देते हैं। For example Janardan said Radha will see a picture. यहां पर देखिए विल का प्रयोग किया गया है और यहां पर जनार्दन सेड ये क्या है, पास्ट टेंस में है, तो यहां पर विल के स्थान पर हम क्या करेंगे, वुड का प्रयोग करेंगे। यहां पर नियम बताया गया है, तो क्या हो जाएगा, indirect narration बन जाएगा Janardan said that Radha would see a picture. क्या हो जाएगा, विल के स्थान पर वुड का प्रयोग हो जाएगा। चलिए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। I said I shall play. यहां पर शैल का प्रयोग किया गया है और I said यह किसमें है, पास्ट टेंस में है, तो क्या हो जाएगा इसका indirect narration, I said that I shall का क्या हो जाएगा, शुड हो जाएगा, I should play. I said that I should play, ये आपका indirect narration बन गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है दोस्तों, यदि रिपोर्टिंग वर्ब भूतकाल मतलब पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच में आने वाले मे को माइट तथा कैन को कुड में बदल देते हैं। और यहाँ पर जो कुड, शुड, वुड, मस्ट ये सब लिखा है, हैड बेटर जो लिखा है, इन सभी में परिवर्तन नहीं होता है। ठीक है, किसमें परिवर्तन होता है, मे में परिवर्तन होता है, मे का माइट हो जाता है, कैन का कुड हो जाता है। तो चलिए एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं एक। यहाँ पर है Ram said he can jump into the river. यहाँ पर कैन का प्रयोग किया गया है, तो कैन का क्या होता है, कुड होता है। कब होता है, जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में होता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, Ram said that he could jump into the river, can का यहाँ पर कुड हो जाएगा। ये indirect narration आपका बन गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखेंगे। Anand said the boy may go. उसी प्रकार का एग्जाम्पल है, यहाँ पर मे का प्रयोग किया गया है और बताया गया है मे के स्थान पर माइट हो जाता है कब, जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होता है। तो रिपोर्टिंग वर्ब यहाँ पर आनंद सेड है या पास्ट टेंस में है, तो इसका indirect narration बन जाएगा Anand said that the boy might go. ठीक है, चलिए अगला एग्जाम्पल है he said Gopal must work hard. तो मस्ट के स्थान पर क्या होता है, मस्ट के स्थान पर मस्ट ही रहता है, क्योंकि बताया गया था कि मस्ट में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो क्या हो जाएगा, he said that Gopal must work hard.
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखेंगे। कुछ दशाओं में रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में होते हुए भी रिपोर्टेड स्पीच का टेंस नहीं बदलता है। किन दशाओं में, आप लोग यहां पर देख लीजिए। जब कोई सदा सत्य रहने वाली बात हो, मतलब यूनिवर्सल ट्रूथ हो। एग्जाम्पल के लिए यहां पर आप देखिए, the teacher said the sun rises in the east. यह दोस्तों क्या है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, सदा सत्य रहने वाली बात है कि सूर्य पूरब में ही निकलता है। ठीक है, तो the sun rises in the east, तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, केवल इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे। तो इसका indirect narration बन जाएगा दोस्तों, the teacher said that the sun rises in the east. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है, जब कोई कहावत कही जाए तो दोस्तों उसमें भी कोई परिवर्तन नहीं किया जाता है। जैसे Ravi said honesty is the best policy, यह एक कहावत है, honesty is the best policy, तो इसमें भी कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, हो जाएगा रवि सेड that, केवल इन्वर्टेड कामा के स्थान पर that honesty is the best policy, आपका indirect narration बन गया। अगला पॉइंट है दोस्तों, जब कोई आदत संबंधी सत्य कहा जाए, जब कोई आदत संबंधी सत्य कहा जाए तो भी कोई परिवर्तन नहीं किया जाता है। यहां पर आप देखिए, Geeta said dogs bark at the stranger, मतलब कुत्ते स्ट्रेंजर पर भौंकते हैं, यह आदत है और सत्य भी है, तो इसमें भी कोई परिवर्तन नहीं करेंगे। गीता सेड इन्वर्टेड कामा के स्थान पर that dogs bark at the stranger, ये आपका indirect narration बन गया। चलिए अगला पॉइंट देखेंगे, सभी पॉइंट ध्यान से देखते हुए चलिए। किसी ऐतिहासिक घटना का जिक्र हो तो वहां कोई परिवर्तन नहीं किया जाता है। जैसे the teacher said Gandhi ji dead in January 1948, यहां भी दोस्तों ये ऐतिहासिक घटना है, ये सत्य भी है कि गांधी जी की मृत्यु जनवरी 1948 में हुई थी। ठीक है, तो इसमें भी कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, केवल इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे। हो जाएगा दोस्तों the teacher said that Gandhi ji dead in January 1948, ये indirect narration आपका बन गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रोनाउंस में परिवर्तन, प्रोनाउंस में परिवर्तन कैसे होता है उसे आगे हम देखेंगे। यहाँ पर एक चार्ट दिया गया है, पहले इसको देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा है फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन के अंतर्गत दोस्तों आपका I, we, me, us, my, mine, our, ours आता है, इसको ध्यान रखिएगा। और आई वी का जो ऑब्जेक्ट होता है वह होता है मी और अस, आई का मी और वी का अस। यहाँ पर सेकंड पर्सन लिखा है, सेकंड पर्सन के अंतर्गत आपका यू आता है और इसका ऑब्जेक्ट you और पोसेसिव प्रोनाउन योर, योर्स होता है, तो इसको आप लोग याद रखिएगा। थर्ड पर्सन में कौन-कौन आते हैं इसको ध्यान रखिएगा, ही आता है, सी, इट, दे, ये सभी थर्ड पर्सन के अंतर्गत आते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। ही का क्या होता है ऑब्जेक्ट, हिम होता है, सी का हर होता है, इट का इट होता है, दे का देम होता है, इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इससे रिलेटेड कुछ वाक्य देखेंगे। यहां पर लिखा है दोस्तों रिपोर्टेड स्पीच के फर्स्ट पर्सन के pronoun I, me, my, mine, we, us, our, ours में रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट मतलब कर्ता के पर्सन नंबर और जेंडर के अनुसार परिवर्तन होता है।
जैसे यहाँ पर लिखा गया है Ram said I have completed my work. यहाँ पर देखिए दोस्तों यह direct narration है, इसको indirect में बनाना है तो क्या लिखेंगे, राम सेड इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ही का प्रयोग किया गया है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए दोस्तों आई है, आई क्या है, फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन है और फर्स्ट पर्सन का जो प्रोनाउन होता है वह रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट यहाँ पर क्या है, राम है, तो राम के लिए यहाँ पर ही का प्रयोग होगा। ठीक है, तो आई के स्थान पर यहाँ पर क्या हो गया, ही हो गया, और यहाँ हैव के स्थान पर क्या हो जाएगा, हैड हो जाएगा, हैड कंप्लीटेड यहाँ पर हिज वर्क हो जाएगा। My work है लेकिन यहाँ पर ही का पोसेसिव क्या होता है, हिज होता है, इसलिए यहाँ पर हिज वर्क हो जाएगा। तो indirect narration बन जाएगा Ram said that he had completed his work. चलिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं इसी प्रकार का। तो यहाँ पर लिखा है दोस्तों I said I do not like that book. यहाँ पर दोस्तों इसको indirect narration में चेंज करना है तो क्या लिखेंगे, I said inverted comma के स्थान पर दैट लगाएंगे। उसके बाद आई है, आई क्या है दोस्तों, आई ये फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन है, इसको रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार चेंज करेंगे तो रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट आई है तो आई है तो इसलिए यहाँ पर इसके स्थान पर भी आई का ही प्रयोग होगा। ठीक है, do not है, do not का मतलब ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का निगेटिव है तो इसको पास्ट इंडेफिनिट के निगेटिव में चेंज करेंगे तो did not हो जाएगा। आगे वही लाइक that book same रहेगा। ठीक है, तो इसका indirect narration हो गया I said that I did not like that book. ठीक है, अगला एग्जाम्पल है दोस्तों you said I am learning my lesson. यहाँ पर दोस्तों इसको indirect narration बनाना है तो लिखेंगे you said inverted comma के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आई है, आई फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन है, इसको सब्जेक्ट के अनुसार यहाँ पर चेंज करेंगे। सब्जेक्ट यहाँ पर यू है और यू के स्थान पर यू का ही प्रयोग करेंगे। आगे हो जाएगा, यहाँ पर आई के बाद एम है तो यहाँ यू के बाद वेयर हो जाएगा, क्योंकि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है, इसको चेंज करेंगे पास्ट कंटिन्यूअस में तो वेयर हो जाएगा। ठीक है, लर्निंग your lesson हो जाएगा, यहाँ पर my lesson है, इसका your lesson हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर यू का पोसेसिव क्या होता है, योर ही होता है। ठीक है, तो your lesson यहाँ पर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है दोस्तों रिपोर्टेड स्पीच के सेकंड पर्सन के प्रोनाउन you, your, yours में रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के पर्सन, नंबर और जेंडर के अनुसार परिवर्तन होता है। चलिए इस प्रकार के नरेशन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखिए Ravi said to me you may go home, ये direct narration है, इसको हम indirect में बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, यहाँ पर आप देखिए सेड टू के बाद मी है तो सेड का क्या हो जाएगा, टोल्ड हो जाएगा। रवि टोल्ड मी, आगे दैट, फिर यहाँ पर देखिए दोस्तों यू का प्रयोग किया गया है। यहाँ पर बताया गया है कि यू जो है ये सेकंड पर्सन का प्रोनाउन है और जो सेकंड पर्सन का प्रोनाउन होता है वह ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। तो ऑब्जेक्ट यहाँ पर मी है और मी का सब्जेक्ट क्या होता है, आई होता है, इसलिए यहाँ यू के स्थान पर आई का प्रयोग किया जाएगा। तो that I might, मे का यहाँ पर माइट हो जाएगा, माइट गो होम। ठीक है, Ravi told me that I might go home, ये आपका indirect narration हो गया। चलिए अगला एग्जाम्पल देखेंगे। Dinesh said to Sadhana you have lazy. यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा indirect narration.
दिनेश सेड टू साधना है तो यहाँ पर सेड का टोल्ड हो जाएगा, दिनेश टोल्ड साधना। आगे यहाँ पर इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग किया जाएगा। यहाँ पर यू दोस्तों सेकंड पर्सन का प्रोनाउन है और सेकंड पर्सन का प्रोनाउन ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। ऑब्जेक्ट यहाँ पर साधना है और साधना का ही नहीं होगा, सी होगा, तो यहाँ पर दैट के बाद सी हो जाएगा। और यहाँ देखेंगे यू के बाद हैव है, हैव का टेंस परिवर्तन हो जाएगा हैड और उसके बाद बिकम लेजी, बिकम लेजी। तो आपका indirect Narration बन गया Dinesh told Sadhana that she had become lazy. चलिए आगे बढ़ते हैं। रिपोर्टेड स्पीच के थर्ड पर्सन के प्रोनाउन तथा नाउन्स में कोई परिवर्तन नहीं होता है, जैसे कि he, she, it, its, they, him, his, her, इन सब में कोई परिवर्तन नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए नीचे लिखा गया है mother said he is a good player. यहाँ पर ही का प्रयोग किया गया है, ही क्या है, थर्ड पर्सन का प्रोनाउन है, इसलिए इसमें कोई परिवर्तन नहीं करेंगे। इसका indirect कैसे बनाएंगे, mother said that he was a good player. यहाँ पर इज के स्थान पर वाज हो जाएगा, टेंस में परिवर्तन हो जाएगा और इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग होगा। Mother said that he was a good player. चलिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं। The teacher said she will pass, तो इसका क्या हो जाएगा, the teacher said that, inverted comma के स्थान पर दैट, सी का सी रहेगा और विल का दोस्तों वुड हो जाएगा और पास वैसे ही रहेगा। तो इसका indirect Narration बन गया the teacher said that she would pass. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखेंगे। अगला पॉइंट है दोस्तों निकटता प्रकट करने वाले शब्दों में परिवर्तन। देखिए दोस्तों, रिपोर्टेड स्पीच में प्रयुक्त समय अथवा स्थिति की निकटता सूचक शब्दों को दूरी प्रकट वाले शब्दों में बदल देते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है नाउ. नाउ को दोस्तों indirect बनाते समय then में परिवर्तित कर देंगे और इसी प्रकार से दिस को दैट में परिवर्तित कर देंगे और एगो के स्थान पर दोस्तों बिफोर लिख देंगे indirect बनाते समय और टुडे के स्थान पर that day लिख देंगे indirect में और आगे है नेक्स्ट वीक के स्थान पर फॉलोइंग वीक लिख देंगे। चलिए इस प्रकार के एग्जाम्पल देख लेते हैं। पहला है he said to them I will leave you now. यहाँ पर देखिए सेड के बाद टू देम है तो यहाँ सेड का टोल्ड हो जाएगा, ही टोल्ड देम, आगे इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे। फिर आगे दोस्तों यहाँ पर देखिए आई है, आई ये फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन है और फर्स्ट पर्सन का जो प्रोनाउन होता है वह सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। सब्जेक्ट यहाँ पर ही है तो ही के स्थान पर ही के अनुसार यहाँ पर दैट के बाद ही हो जाएगा। ठीक है, और विल है, विल का यहाँ पर वुड हो जाएगा और आगे लीव you now है, नाउ का यहाँ पर then हो जाएगा जैसे कि अभी बताया गया है। तो आपका बन जाएगा he told them that he would leave you then. ठीक है, नाउ का then हो जाता है। चलिए एक एग्जांपल और देखते हैं। Rakesh said to Sunil I can not go with you till next Monday. इसका indirect हो जाएगा दोस्तों राकेश टोल्ड सुनील। यहाँ पर सेड के बाद सुनील है इसलिए सेड का टोल्ड हो जाएगा, Rakesh told Sunil फिर दैट हो जाएगा, फिर आई दोस्तों ये फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन है, ये राकेश के अनुसार चेंज होगा तो यहाँ पर ही हो जाएगा, दैट के बाद ही। उसके बाद कैन है, कैन का कुड हो जाता है तो he could not go with him. यहाँ पर देखिए विथ के बाद यू है तो यू दोस्तों ये सेकंड पर्सन का प्रोनाउन है और ये ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है, तो ऑब्जेक्ट यहाँ पर सुनील है तो उसके स्थान पर यहाँ पर हिम का प्रयोग करेंगे, तो him till the following Monday. Following Monday क्यों हो गया? क्योंकि यहाँ पर नेक्स्ट मंडे है, नेक्स्ट मंडे का परिवर्तन फॉलोइंग मंडे में हो जाता है, तो आपका indirect narration बन गया, Rakesh told Sunil that he could not go with him till the following Monday. चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि दिस हेयर नाउ किसी ऐसी वस्तु, स्थान या समय की ओर संकेत करे जो वक्ता के सामने हो तो indirect बनाते समय इन शब्दों में परिवर्तन नहीं करना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए Meera said this is my pen, Meera ने कहा यह मेरा पेन है, तो यहाँ पर जो वस्तु है पेन है वह वक्ता के सामने है, वक्ता के पास में है, तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं करेंगे। इसका indirect बनेगा मीरा सेड, इन्वर्टेड कामा के स्थान पर दैट का प्रयोग करेंगे, आगे दिस का दिस ही रहेगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, और आगे इज है, इज का दोस्तों टेंस परिवर्तन होगा तो यहाँ पर वाज हो जाएगा, और माई है, माई दोस्तों ये फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन के अंतर्गत आता है और ये मीरा मतलब सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा, तो मीरा है तो इसके स्थान पर वाज के बाद यहाँ माई के स्थान पर हर हो जाएगा और आगे पेन हो जाएगा, तो Meera said that this was her pen, यह indirect narration बन गया। तो दोस्तों वीडियो को यहीं आज समाप्त करते हैं। इसके बाद दोस्तों अब हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस को देखेंगे, उसके बाद इंपरेटिव सेंटेंस को देखेंगे, फिर लेट वाले वाक्य देखेंगे। तो वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए, अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।